नमस्कार, मैं हूँ रंजीत कुमार और टाइमस्टाउन अभारत पर शुरू हो गया है लाइव वोटिंग का एक लौता शो देश का मूड मीटर तो अपने मोबाइल से सामने दिख रहे QR कोड को स्कैन करिए स्कैन करते ही आपके सामने सवालों के एक लिस्ट खुल जाएगी उसे फटा-फट भर दीजिए और लाइव जवाब सब्बिट कर दीजिए और हाँ आखिर में अपनी डिटेल जरूर भरिएगा क्योंकि उसी के आधार पर हम हर रोज 4 लग की वोटर को देते हैं किनाव कभी गाली तो कभी धमकी प्रधान मंतरी मोदी के खिलाफ क्या कॉंग्रेस के पास अब यही दो हथियार बच गए हैं हर चुनाओं में कॉंग्रेस का कोई नेता खड़ा होता है और मोदी को या तो धमका जाता है या कोई अपशब्द कह जाता है और हर बार उन्हें इसका का खामियाजा भी भुगतना पड़ता है चुनाओ दर चुनाओ यही होता रहा लेकिन लगता है कॉंग्रेसी नेताओं को नसुधरने की कसम खाली नया मामला 36 गड़के नेता कवासी लकमा का है लकमा पांच बार के विधायक हैं और मंत्री भी रह चुके हैं वे कह रहे है हैं कि कवासी की कवासी लकमा जीतेगा और मोदी मरेगा जरा सुनिए एक बार पी को अब लगता जिर्तो को दीश तो के कदा रहा है पी को अब लगता जिर्तो को दीश तो के कदा रहा है कि यह लाठी से मोदी का सीर फोड़ने की दमकी दे रहा है मोदी गरीब का बेटा है सीर उचा रख करके चलता है मोदी इनकी धमकियों से डलने वाला नहीं है तो ऐसा लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी में मोदी के लिए अब शब्द की होड लगी है कौन कितनी बार और कितनी बड़ी गाली देगा लोग इसकी होड में लगे थे सवाल उठता है कि कॉंग्रेस पार्टी के पास क्या चुनाव आते ही इस तरीके से गाली या धमकी देने की एक कौन सी रवायत शुरू होगे जनता के मुद्दे और चुनाव में जो असली एजंडे हैं उसको भूल कर मोदी को अफमानित करके क्या साबित करना चाहती है कौंग्रेस क्या कौंग्रेस को लगता है कि सिर्फ मोदी को गाली देकर या मोदी को कोस कर वो चुनाव जीत जाई अगर ऐसा नहीं है तो फिर ये इननेताओं की इस तरह की बयानवाजी के क्या माइन है सवाल और भी बहुत सारे हैं बलकि तीखे सवाल हैं कि एक तरफ मोदी हर रोज दो दो तीन तीन रेलियां कर रहे हैं पूरव से पश्चिम और उत्तर से दक्षन सिर्फ मोदी ही नहीं बलकि पार्टी के सारे बड़े नेता दिन रात एक किया हुआ है उन्होंने और दूसरी तरफ आप विपक्ष की तयारी को देश के विपक्ष का एक्षन देखिए और आपको समझ में आ जाएगा कि अगर अब की बार 400 पार के नारे लग रहे हैं तो यह यूँ ही नहीं है और भी बहुत सारे सवाल हैं जिस पर हम आज बात करेंगे अपने मिहमानों से लेकिन उससे पहले उन सवालों का जिकर कर लेते हैं जिस पर की आज आपको घुमाना है देश का मूड मीटर जिसका देना है आपको जवाब और आपके जवाब के जरिये घुमेगा देश का मूड मीटर तो कौन से सवाल है जड़ा जट-पट में देख लेते हैं सवाल नंबर एक क्या हार के डर से कॉंग्रेसी नेता मोडी को गाली दे रहे हैं सवाल नंबर दो दिखाईए मरेगा मोडी जैसे बयानों का चुनाव पर क्या असर होगा मोडी और ताकतवर होंगे आपसन ए कॉंग्रेस को और नुकसान होने वाला है आपसन बी और आपसन सी कॉंग्रेस को फाइदा होगा सवाल नंबर तीन कॉंग्रेस के नेता बार-बार मोडी को अफशब्द क्यों बोलते हैं और अगर कोई दूसरी पार्टी के लोग या कोई दूसरा आदमी है तो यह तो गलत है तो इसलिए बार-बार यह फ्रस्ट्रेशन उनका इस रूप में निकलता है और ओप्शन C है इसमें किसी विकास की या किसी और भी जो राजनितिक जो पॉलिसी है उसको ले करके वो चुनोती नहीं दे सकते मोडी को विकास के मुद्दे पर चुनोती नहीं दे सकते इसलिए वो इस तरह की गाली-गलोज की भाशा पे उतर आते हैं सवाल नमबर चार, विपक्ष की गाली अकेला मोदी सब पर भारी क्या सही सावित कर रहा है? ऑप्शन है, A हाँ मोदी के सामने सारे फीके हैं, ऑप्शन B है नहीं, विपक्ष पूरी ताकत से लड़ रहा है और ऑप्शन C है कह नहीं सकते सवाल नमबर पांच आकरी सवाल दिखाईए क्या इस वार भी गाली और धमकी कॉंग्रेस के लिए बड़ी भूल साबित होने वाली है हाँ बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी ऑप्सन ए ऑप्सन बी कॉंग्रेस गलतियों से नहीं सीखती और ऑप्सन सी इसका कोई असर नहीं होगा आप क्या सोचते हैं इन सवालों के जवाब में हमें फटा फट बताना शुरू करिए मूड मीटर घुमाना शुरू करिए और हम आते हैं चलते हैं अपने महमानों के पास जिनसे कि हम उन सवालों पर चर्चा करेंगे जो इन सवालों के अलावा भी से इतर भी बहुत सारे स चंद्रमोहन शर्मा, तो क्या गाली और धमकी के अलावा कॉंग्रेस के पास अब कोई एजंडा नहीं है? क्योंकि रहलीयां तो हो नहीं रही, क्योंकि सभायें तो हो नहीं रही, कॉंग्रेस के नेता कहीं प्रचार के लिए जा तो रहें नहीं है, बची-खुची जो कसर है वो कवासी लक्मा और इस तरह के नेता पूरा कर दे रहें, खड़े होते हैं और गाली दे कर चले जाते हैं, क्या कॉंग्रेस के पास बस यहीं एजंडा रहा गया? चंद्रमोहन सर्मा, आप म्यूट हैं, उसको आप अन्म्यूट करिए ज़रादे. आ रही है यहाज? ऐसा क्या कारण है कि अगर कोई विक्ति गलत कहता है, चाहिए वो किसी पार्टी का भी हो, चाहिए वो कॉंग्रेस का हो, चाहिए भाजपा का हो, किसी और दल का हो, भाजपा उसके ओपर कारवाई क्यों नहीं करती? आप भी तो नहीं करते हैं जो एक शाती टोक कर परचाई बनके आ जाते हैं तो भी प्रेम शुक्राजी से कहता हूं कि आज इसके उपर निन्ने करवाने हैं देश के पणार मंतरी से कि कि किसी भी पार्टी के नेता ने अगर किसी भी नेता के परती आवद्र माचा का प्रेउख करा तो उसके उपर सजा होगी एक निया बहुत अच्छा सुझाओ है आपका जरा इनी सुझाओं के आलोक में जरा कुछ बातें मैं कहना चाहता हूं एक मिनट रूख जाईए चंद्रमों शर्मा बहुत इतनी अच्छी आपने बात कह दी अब इसके बात कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है सर एक मिनट रूख जाईए मार्श दो हजार तेईस सुखजिंदर रंधावा कहते हैं कि अडानी हमबानी को खत्म करना है तो मोदी को खत्म करो फरवरी दो हजार तेईस को मोदी तेरी कबर खुदेगी कॉंग्रेस नेता नारा लगाते हैं जुन 2022 को सुबोध कान सहाय कहते हैं हिटलर की चाल चलेगा हिटलर की मौत मरेगा 13 जुलाई 2022 को शेख हुसाइन विधायक है कहते हैं कि जैसे गीदर की मौत होती है वैसे नरेंदर मोधी की मौत होगी अजैरा है चार फरवरी 2022 को कहते हैं साथ मार्च को चुनाओ के दिन मोध तोले कहते हैं, मोधी को मार सकता हूं और गाली भी दे सकता हूं, भाई इनके खिलाफ कौन सी करवाई हुई, क्या आप एक कॉंग्रेस के नेता नहीं रहे, कौन सी करवाई हुई यह बताइए ना, कारवाई होनी चाहिए, आपने तो कारवहाई की नहीं, उसके बाद उसके लिए विधवा कहे देना, पचास कोड़ी गल्फन कहे देना, यह सब आप आज आज जी सवाल पे चर्चा हो रही है, आप से ख़डा हो रहा है आपने दो बात करी थी मैंने संतलंद बात करी थी देश के लिए लेकिन आपने गता बात करी वो और पक्ष को कुछ करने के लिए करी सवाल आपसे कर रहा हूं अभी तो आप ही के पख्ष की बात होगी न कि उनके पख्ष की बात भी आप ही से पूछ भूँ मैं भाई ये ग्यान की बाते सिर्फ बीजेपी पर लागू होगी क्या कि आप अपने पर लागू नहीं करेंगे बही और तो और ये बोटी बोटी वाले इमरान मसूद को भी आपने टिकट दे दे दिया भाई साब आपने अच्छा तो आप यह चाहते हैं कि गालियां आप दे और हम बीजे पी नेताओं की लिस्ट निकाल कर बैट जाएं मतलब आप ये क्या रहे हैं कि 10 सालों में बीजबी की किसी नेता ने किसी भी विपक्ष के नेताओं के पती कोई अबंद्र भाशा का इस्तवान लिखिया आप सेंटिफिकेट दे रहे हैं भई आपने आपके मैंने तो पूरी लिस्ट बता दिया अभी लिस्ट और भी लंबी हो सकती है और भी लिस्ट लंबी हो सकती है मैंने कुछ लोगों की सिर्फ कुछ लोगों के सेलेक्टिवली मैंने आपके पार्टी के कुछ नेताओं के हमने बयान सुनवाए बाकि ऐसे तो यह कोई बयान भी दिया हो किसी बड़ Times नहीं गलत बयान हो गया एसा यह कहना चाहिए था किसी ने अफसोस भी जताया हो तो बताई कि आफसोस अधाया है क्मक्राव कॉणग्रस को चला गया कि ourselves के नेधाraw पॉलिशी भी आप पनाएं और आप उसको माने भी नहीं आप इतो इस सुझाओ देना बहुत आसान है ना लोग क्या करें जरा देखते हैं लोगों की राए लोगों की राए आप सिधा-सिधा जवाब नहीं देंगे लेकिन लोग बहुत सिधे-सिधे जवाब देते हैं रसी जल गई लेकिन एठन बांकी है ऐसा मानने वाले लोग साड़े आठ पीजदी हैं और सभी दलों में अब शब्द बोलने वाले लोग हैं ऐसा मानने वाले करीब-करीब तीन फीजदी हैं तो यह है लोगों की राए इस सवाल पर कि कॉंग्रेसी नेता आज की तारिक मे मोदी के खिलाफ यह गाली गलोज वाली भाषा या धंकी वाली भाषा का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं यह लोगों का जवाब है प्रेम शुक्ला भाई एक तरफ यह दिखता है कि प्रधान मंतरी मोदी सुबह से लेकर शान तक कम से कम 2-3 रैलीयां तो जरूर कर रहे हैं लेकिन इनको लगता है कि मोधी 400 पार का जो नारा है वो फेल हो जाएगा और ये जो जीत अगर हुई भी तो ये जीत जो है वो इवियम करा देगा भई आप कोई कोई आदमी कहीं कोई काम करता दिखने ही रहा विपक्ष की तरफ से लेकिन इनको लगता है कि फिर भी इनको ज जीत जो है वो तोफ़े में मिल जानी चाहिए। बात नहीं है। और अकेले प्रधानमंत्री आदर्णी मोदी जी है। बहारत के चुनावी इतिहास में लोकतांत्रिक इतिहास में। आदर्णी जबाला नहरुजी उन्नीस तो वावन से सतावन की बीच मुन की लोगपृता का पाईवान जो है नीचे की तरफ आया था। सतावन में वो किरिल का चुनाव हार गए थे। दुनिया कामयाभी देख रही है और विपक्ष मोदी को गालियां दे रहा है। लगातार गालियां देने का इनकी हताशा का परिणाम है इनकी जो राजनिती कुंठा है वो इस तरह प्रकट हो रही है बारंबार। आदर्णी मोदी जी लगातार भारत को विक्सित बनाने के संकल्प को साकार करने की दिशा में स्वयम को जूके पड़े हैं। भारती जन्ता पार्टी का एक एक कारिकरता जो है भारत को विक्सित राष्ट बनाने के लिए संकल्प लिये पड़ा है। राष्टी जन्तांतरी गड़बंदन का एक एक कारिकरता इस बार राष्टी जन्तांतरी गड़बंदन को 400 पार पहुचाने के लिए दिन रात परिश्रम कर रहा है। दूसरी तरफ आप स्वयम बता रहें कि बताईए कहीं पर भी आदर्णी नरेंदर मोदी जी को गालियां देने के लावां। वो बोटी-बोटी काट देंगे, कबर खुदेगी, हिटलर की मौत मरेगा, और हम मार डालेंगे। इस तरह के बयान बार ohm-bार देकर, यह क्या आसिल करना चाहते हैं। और तर्क क्या देते हैं। कैसे के शब्दों को लेकर आते हैं। अब मैं बहुत सारी बहसों बैठता हूं। तो यह कहते हैं कि मोदी जी ने मंताजी को दीदी क्यों कह दिया। साफ सावान राजनेती करता हूँ, लेकिन मौत मरेगा बोटी-बोटी काड़ दूँगा इस वहाल गाली नहीं है, बलकि धमकी है एक व्यक्ति को प्राण से मार देने की और एक नेता बात नहीं कर रहा है बारम बार बात की जाती है हमारे यहां तो दिली भोष जी बंगाल के बड़े नेता है एक उनका कमेंट आया उस पर भार राश्टी अद्धिक जिन उनको नोटिस थमा दिया आत्में ल बड़ा बात कर दो क्रण बरमा क्या कंग्रेस को इसा लगता है कि जो कड़ी मेहनत है फसीना बहाना जिसका बोलते है कि पूरी ताकत देना तो लगता है कि इसका विकलप उन्हों सस्ता विकल्प डूंड लिया है कि गाली दो चर्चा में आ जाओ और यह आपका चुनाओ परचार हो जाएगा करण बर्माद देखे रंजीत जी विनाश कारे विप्रीत बुद्धी कॉंग्रेस के साथ कॉंग्रेस ने देख लिया है कई बार पर सीखती नहीं जब जब कॉं मित्र चंद्र मोहन जी बैठे हैं यह बहुत ही सभ्य वेक्ति हैं मैं इनको बहुत अच्छे से जानता हूं इन्हों ने आज एक तरह से अपने कॉंग्रेस के साथियों का साथ नहीं दिया अब यह इनकी विवस्ता है मैं तो इनसे कहूंगा एक कदम आगे पढ़के यह बात बुनों तो कानूनन भी कारवाई हो सकती इनके उपर जो यह शब्दावली है इसमें हिंसा है इन्हें या तो बरखास किया जाए पार्टी से या जो भी है नाना पटोले जैसे लोग शेख हुसें जैसे लोग जिन्नों ने हिंसा की बात करी प्रधान मंत्री के बारे म और अगर आप कह भी देंगे तो क्या कॉंग्रेस ऐसा करेगी क्योंकि उसमें उस लिस्ट में सिर्फ ये छोटे नेता नहीं है उसमें मलिकार जुन खडगे से लेकर अधिर रजन चौधरी से लेकर तमाम लोग हैं दिग्विजय सिंग जैसे लोग हैं जिन्होंने इस तरह के बैन दिए तो से यह इंट लेकिन अगर आपकी काबलेत यह वह कि अगर आप जो ब्यान क्या रहे हूं उसके ंंदर से कुछ ब्यान भाजपा के भी निकाल दीजे बैन कहने को तयार हूँ जो मेरे मित्र वर्मा जी कह रहे हैं लेकिन उस पर पाटी मैं यह भी चाहता हूं अभी मेरे मित्र प्रेम शुकला जी विद्वान है और वो क्या कह रहे हैं कि विद्वा थोड़ा होती है चंद्रमोहन जी आज अगर गालिया भी है तो आज उसी की बात होगी है अब माफी मांगें अगली बार से अगली बार अगली बार अगली बार वीजेपी से माफी मांगें हो सकती है या मोत आ जाना वोत तो सब्गवान आने है मेरा शराश पूरा होने दीजे जहरीला जहरीला साप और पगला ये अच्छे शब्द है क्या चंद्रमोहन जी ये मलिकार जुन खडगे और अधीर रंजन चौधरी बोल रहे हैं प्रधान मंत्री की रहलिया गुरी मंत्री की रहलिया बीजे प्यड्यक्ष की रहलिया अरुणा चल्से लेकर और कुमारी तक रोज हो रही हैं सारे लोग भी तम एक वाइनार् Forgive कहां गए बहुए और वभी चोटी रेलीया हुए अभी और ववी डीन साथ दिन जिए राहू रहे हैं और प्रधान मंत्री मोधी रोज तीन जगह जा रहे हैं तीन जगह लोगों से मार सकता हूँ इस पर क्या क्या है इस पर आप क्या कहेंगे देश का रोल मौडल आपकी नजर में नहीं आपके पास लोगों को बताने के लिए लोगों को दिखाने के लिए ना कोई काम है और ना एजंडा है इसलिए आप इस पर आपके नेता इस तरह के उनल और बाते कर रहें मुझे अभी आपका जवाब दे रहा हूँ, आपके पार जवाब आने वाला है और कॉंग्रेस को फाइदा हो सकता है, ऐसे बयानों से ऐसा मानने वाले लोग दसमलवाट पीज़दी हैं जरत तीसरा सवाल भी ले लिजिए कॉंग्रेस के नेता बार-बार मोदी के खिलाफ अब शब्द क्यों बोलते हैं? यह हमने सवाल किया था और आप क्या कह रहे हैं? कॉंग्रेस के पास कोई एजंडा नहीं, इसलिए इस तरह की बयानबाजी हो रही है ऐसा 73-44 फीज़दी लोग मानते हैं, सत्ता को विशेशा धिकार मानते हैं कॉंग्रेस के निता उन्हें लगता है कि सत्ता में रहने का हक सिर्फ उनी का है और अगर कोई दूसरा है तो यह जो फ्रस्टेशन है वो गाली के रूप में बाहर आती है ऐसा मानने वाले लोग करीब-करीब साड़े-बारा फीज़दी हैं और साड़े-तेरा फीज़दी लोगे मानते हैं कि नीतियों पर चुनावती नहीं दे सकते हैं मोदी को इसलिए इस तरह की बयान बाजी कर रहे हैं कॉंग्रेस के निता तो यह है लोगों की राए चंद्रमोहन सर्मा मैं आऊंगा आपके पास लेकिन जिरा दानिश जी के पास चलता हूँ उस पर हर एक विप्ती को मीटी के साथ में मैदान न उतारना पड़ेगा अगर आप चेहरे के सामने में चेहरा में मकाबला करने जाएंगे तो फिर आप उनकी राजिल्थी के मकाबले में नहीं जाएंगे तो उसे नमबर की बात थी के देश के जो मुख्य मुख्य हैं उन पर बात करने के बिजाए कहीने कहीन न कहीन उनके उस फ्रैप में हमेशा फस्ता है जहां पर असद्धर जिल्थी साब ने उन्हें याद दिलाया है देखे चीन के मुख्य पर इतना बड़ा मुख्या है तो कहीन न कहीं है जो पुरी राजनिती जो कर रहे है या आपके सामने रहते ही बात के जिस तरीके की ओची राजनिती की बात है मैं समझता हूं कि विक्ति तिकपड़ी नहीं होनी चाहिए किसी भी पार्टी के हो कोई भी हो लेकिन बिल्कुल साफ बात ये भी है कि अगर मैं समझता हूं कि चाहिए जो है उतने किसी एक विक्ति विशेश को जो जो मोधी जी वहां पर मेंबर पार्लामेंट है लेकिन अगर इनी तरह के मेंबर पार्लामेंट की बात की जाए तो अलग अलग तरह पर समाज के मिरूद में इस तरी की भाश्या का इसके माल हुआ ज अगर पार्लामेंट रहे हैं किया प्रधान मंतरी जी उनको अकेले में भी इनसे यह नहीं कहा होगा कि आप इस तरी के बात करते हैं लेकिन हमारे सामने नहीं आया तो यह सारी चीज़ें आपके असामने बहुत सारी चीज़ें है यह बात ओवैसी जी को भी अपने भाई से करनी चाहिए यह बात हो वैसी जी को भी अपने भाई से करनी चाहिए कि भाई एक खुले आम मंचों पर मंच पर खड़े हो करके ऐसे 80 और 15 वाली बात मत किया करो यार पुलिस को चुनौती मत दिया करो इसे अच्छी बात तोड़ी है पर मुझे अच्छा तब लगता जब जब वाती जन्टा पार्टी के प्रवक्ता बोल रहे हैं लिकार आप जब बौल रहे हैं तो मुझे मुझे एक चोटी सी बात जैब होंनी चैये इसलिए मैंने च्याइविए कूछ पिछले कुछ जिनों में जराइज, इन्होंने मुद्डे उठाए हैं, वो एक तो मुक्तारम सारी के घर जाकर के अपना शोग प्रकट करते हैं, और एक गाजा और फिलस्तीन उठाते हैं, तो ये तो उनके मुद्डे हैं, जो वो उठा रहे हैं, वो देश के किते मुद्डे उठा रहें, उनकी ट्विटर लाइनी देख लीजेगा आप, पिछले चार दिन में, आज का दिन छोड़ के पिछले चार दिन में, सिर्व ये मुद्दे उठाए हुए उन्होंने, या तो एक गैंग्स्टर के साथ खड़ा होना मुक्तार अंसारी के साथ, जो की गाजा पिलस्टीन को लेकर के हिंदू-मुस्लिम की टाइप की बात करना, तो आप भी बढ़िया बताएए, आप कौन से मुद्देख रहे हैं, बहुत मौजू सवाल है, हाँ किसी के घर जाने पर पावंदी नहीं, दानुश्कुर ऐसी, लेकिन एक घोशित हिस्ट्री सीटर और गैंग्स्टर के घर जाने पर, घर जाने पर, क्या मैसेज देता है, क्या फिरते समझाने की बात होगी क्या, कि आप अगर किसी गैंग्स्टर के घर जाते हैं, उसके, और क्या मैसेज जाता है लोगों के बीच में, ये क्या कोई, इसको समझने के लिए कोई पॉलिटिकल साइंस का पंडित होना पड़ेग आपकी हमदर्दी गैंग्स्टर के साथ है, माफिया के साथ है, इसलिए क्योंकि वो मुसल्मान है, अब शुकला जी के पास जाओंगा, आप बार बार शुकला जी का ध्यान रख रहे हैं, ये बहुत कम होता है, बहुत कम होता है ऐसा, कि विपक्ष के लोगों को इस तरीके से आद करें, कि विए उनको कम मौका मिल रहा है, उनको बोलना चाहिए, इसी बात पर शुकला जी भी अपनी बात करी देंगे, ठीक है, प्रेम शुकला जी लजी बमाईना का लिए बहरती जन्ता पर्टी में इसी बाति या Prague कर लेइंग भार्ती जन्ता stump इंद्य अप सुन लिजिए कि आप आप कैसे जो हैं कुतर कर रहे हैं बहरती जन्ता पर्टी में पर्गंबर मुहमत के वारे में टिपणि इसी चैल्ट प्र जबाब गया शर्मा जी को तो अपी ने सस्पेंट कर दिया सुन लिजे सुने चाफ इस Android कि भारती जंता पाटी ने किया लेकिल भाग के लक्षमी को गालिख करेया धे लेगे कर निप्टक पर अक्बर उद्धिन ओवैसी के खिलाफ आप कारवाई की मांग करने की हिम्मत कर दीजिए सिर्फ भाग लक्ष्मी जो हम लों की आराद है पेगंबर मुहम्मद के खिलाफ बात करने पर टिपणी हो गई मुकदमा हो गया कारवाई हो गई लेकिन भाग लक्ष्मी हमारी आर भी है फिर भी उनको एनाइए जो है कोट उनको अलाव भी नहीं करें बीमारी पर लेकिन मुक्तार अंसारी जो सजायाफता अपराद ही है जिसके अपराद प्रूव हो गए हैं आठाट मामलों में कन्विक्ट है उसके यहां आपके असदूत दिनों ऐसी जाए सामप्रदा वैसी जो स्वें कुतुब शाही मस्जिद का सवधा कर लेते हैं कुतुब शाही मस्जिद हैदराबाद की देच कर सवधा कर लेते हैं और सड़ी भी बाबरी के लिए रोज जो है हुंकार बरते हैं तो जो अभी मस्जिद बेच के खा गए हैं अगर आप सच्छे मुसल्मा सब्सक्राइब करते हैं कि लोगों की राएब इसमें शामिल होती रहे चौथा सवाल का जवाब बताईए कि लोग क्या कह रहे हैं विपक्ष की गाली अकेला मोदी सब पर भारी को सही साबित कर रहा है क्या तरीब 500 फिजदी लोग मांते हैं कि हां मोदी के सामने सारे फीके हैं और एक दशमलो दो फिजदी लोग कह रहे हैं कि नहीं विपक्ष कूरी ताकच से लड़ रहा है कि ऐसा मानने वाले लोग करीब-करीब 83 फीजदी है और कॉंग्रेस गलतियों से सबक नहीं सीखती। ऐसा कहने वाले लोग 15 फिजदी हैं, सिर्फ 15 फिजदी लोग कहते हैं कि इसका कोई असर नहीं होगा, चंदरमों जी सवाल यही है कि क्या कॉंग्रेस अपनी गलतियों से भी सबक नहीं सीखती क्या, 2007 से 2022 तक ऐसे 5 मौके आए हैं, जब आपने मोदी को गालियां दिये और हर पर मुझ की खाई है, कब सीखेंगे साहब? बता दें, वरना आप आरोप लगा के मुझ पर आरोप लगा के क्या आसिल कर लेंगे? जब आप प्रिशन करोगे तो उसका हल बिलेगा, आप बाद पर विवाद पैदा करते हो, क्योंकि आपका पूरा टिक्शन हमला कॉंग्रेस के प्रती रहता है, जबकि आप ने एक शब्द नहीं स्वास करा… ये भी आपकी चाल तो नहीं है, रंजीत जी, ये तो चुपो गए है, अब आप मैंसे दो प्रक्ता बोलेंगे, कि देखो कॉंग्रेस का मुझ आप, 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 आपकी आवाज ब्रेक हो रही है, यहाँ, चंदर महां जी कह सकते हैं ये शाजिश की, आप कहिए कि देश के अगली बारते आप ये भी कहिएगा, कि आपकी पार्टी के नेता तो परचार कर नहीं रहे हैं, तो रंजीत जी, आप ही हमारा मैनिफेस्टो और हमारा परचार आप ही कर दिया करो अपने अपने प्रोग्राम में, ये भी काम हमसे ही कर वालो, सवाल तो आप लेके आओगे आप परचार भी न करो, आप रहलिया भी न करो, आप लोगों के पास जाओ भी न, एजंडा भी न बताओ, और सारा आरोप हम पर मल दो, कि हम इसलिए हार रहे हैं, क्योंकि ये एंकर्स जो हैं, हमारे साथ नहीं है, इस तरह की बातों से कोई समस्याहल नहीं होने वाली कॉ आप कोई बात समझना होगा चंद्रमोंजी, समय कम है, समय कम है, आप सब लोग हमारे साथ चर्चा में जुड़े, बहुत-बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद, और मूड मीटर में अवक्त है, आज के चार लगी वोटर का नाम बताने का, औ देश का मूड मीटर में जराइक बार नाम दिखाईए उनका, नवनीत कुमार है उत्तरप्रदेश के और सुनीता मिश्रा उत्तरप्रदेश की है, इनके जो मोबाइल का आखरी चार डिजिट है, वो हम अपने स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, बाकी के दो नाम और भी जल्दी